कांग्रेस इस कन्हैया कुमार पे अब दांव खेल रही है, जिसकी छवि भारत तेरे टुकड़े होंगे से लेकर के भारत के मतलब कश्मीर के में सेनाओं के लिए क्या कहा था, अभी वीडियो वायरल हो रहा है, जरा देखिएगा इसको।
इस बात को बोलेंगे कि कश्मीर के अंदर महिलाओं का बलात्कार किया जाता है सुरक्षा बल हम इस बात को बोलेंगे कि कश्मीर के अंदर महिलाओं का बलात्कार किया जाता है सुरक्षा बल।
कांग्रेस ने सर इसे दिल्ली से टिकट दिया है मनोज तिवारी के खिलाफ, क्योंकि ये भी बिहारी है, मनोज तिवारी भी। और कमाल की बात है कि ये अपने गृह जिला में बेगूसराय में, जो वामपंथ का गढ़ माना जाता है, बिहार में सबसे बड़ा गढ़ है, और अपनी जातिवादी कार्ड भी वहां जाके खेला। इसी की जातियों के लोगों ने इसे जूते मार के वहां से भगाए। किस उम्मीद से दिल्ली में आया है, क्या उखाड़ने के लिए? और इस इसके जैसे राजद्रोही को एक तरह से, जिस जो भारत तेरे टुकड़े हुए, जब जेएनयू का ये स्टूडेंट यूनियन का अध्यक्ष था 2016 में इसी की अगुवाई में नारे लगे थे, भारत तेरे टुकड़े होंगे, उमर खालिद के साथ। उमर खालिद सलाखों के पीछे निकलने की कोई संभावना नहीं है। अब तो कुछ लोगों के नाम भी शहरी नक्सलियों को उसने दिए, मैंने असम में शो भी किया है, लेकिन ये छुट्टा घूम रहा है। कांग्रेस ने इसे उम्मीदवार बनाकर देश को क्या संदेश दिया है सर?
नहीं नहीं मनीष जी, सबसे पहले तो मैं मनोज तिवारी को अग्रिम बधाई दे दूं दो चार जून के रिजल्ट की, कि सबसे पहला रिजल्ट तो मनोज तिवारी का ही घोषित हो गया कि वो अभी से जीत पक्की और संभवतः सबसे बड़ी जीत हो जाएगी। जो अभी तक दो चुनाव जीते हैं उससे बड़ी जीत हो जाएगी। उसका कारण ये, ये इसके केजरीवाल के तो उस पर बाद, ये कन्हैया कुमार पर तो बाद में आता हूँ। मनीष जी जरा ये देखिए कि कन्हैया कुमार के जरिए राजनीति कहाँ से कहाँ पहुंच रही। जो मैंने अभी घोषणा पत्र से बात शुरू की थी, माँ खेल तो मनीष जी सारा वहां पे है। ये बक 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 वो लफाजी करने में बड़ा गजब का लफाज है ये। तो rahul gandhi को लालू यादव ने बड़ा स्पष्ट संदेश दे दिया कि इस लफाज को बिहार में नेतागिरी नहीं करने देने हुआ।
हम्म, हम्म।
और पिछली, पिछली बार भी इस, इसको टिकट नहीं दिया था गठबंधन से, और अब की तो इसको बिल्कुल बाहर कर दिया। इसको पूरी बिहार में कांग्रेस एक भी सीट में नहीं लड़ा पाएगी, कोई एक सीट मिल जाती, उनतालीस सीटों में से कहीं नहीं लड़ा। तो ये, ये चुनाव दिल्ली से लड़ रहा है। इससे ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि राहुल, लालू यादव ने इसको बिहार से तड़ीपार कर दिया है।
हम्म।
ये तड़ीपार हो गया। ये पहला, पहला, पहला संदेश तो इस खबर का ये है। और दूसरे, ये कितना तीर मारेगा, कैसा तीर मारेगा दिल, दिल्ली में, ये आप अपने आप समझ लीजिए कि जब ये बेगूसराय से लड़ा था तो जो मनीष जी ने कहा कि एक तो इसका गृह जिला, इसका गृह जनपद, इसका गांव घर वहीं था, उसके अलावा ये जो बातें तो बड़ी लंबी लंबी करता है, लेकिन गया सिर्फ़ इसीलिए था क्योंकि वो ये भूमिहार जात का है और भूमिहार वोटर वहाँ सबसे ज़्यादा हैं।
हम्म।
दूसरे वो बिहार का लेनिनग्राद कहते थे कब वामपंथी, ये कम्युनिस्टों का सब, सबसे बड़ा अड्डा है।
बिल्कुल।
यानी हर तरह से सुरक्षित समझकर ये वहाँ मैदान में उतरा था और गिरिराज सिंह ने इसको साढ़े चार लाख वोटों से हराया था। जो गिरिराज गिरिराज सिंह की जीत ढाई लाख वोटों की बताई जाती है तो ढाई लाख वोटों पे ये नहीं था, वो नंबर दो पे जदी मेरे ख्याल से आरजेडी या कांग्रेस के थे उम्मीदवार, ये तीसरे नंबर पे था और गिरिराज सिंह से इसकी ये जो इसकी लीड थी वो करीब करीब साढ़े चार लाख वोटों से इसके मुँह पे कालिक पोती थी।
तीसरे नंबर।
और ये, ये, ये हमारे खैराती कभी से उस तरह के सवाल नहीं करते या टांट नहीं करते। इसको लड़ाने कौन कौन गया था मनीष जी? जावेद अख्तर, शबाना आजमी, ये पाड़ा, ये जलील अंजुम, वो विचार शर्मा, जितने खैराती बड़ुए सब थे, उन्होंने जाके ऐसा लग रहा था कि पूरे हिंदुस्तान का चुनाव बेगूसराय में ही हो रहा है और इसके घर में, इसके लेटरीन में, इसके बाथरूम में, इसके रसोई में घुसे जा रहे थे और ऐसा बता रहा था कि इसका परिवार को भूखों मरने वाला, ये जूता पहनता था एडिडास का दस दस हज़ार रुपए का, चल रहा था बिज़नेस क्लास में, लेकिन वो शबाना आजमी, जावेद अख्तर इसके वो जाके जो एक सेट ऐसा बनाया गया था फ़िल्मों का, वहाँ जाके बैठते थे कि कितने गरीबी बेचारा रह रहा है।
हम्म। हम्म।
तो इतनी नौटंकी के बाद ये जब साढ़े चार लाख वोटों से अपने घर में भूमिहारों के बीच में हारा था, तो दिल्ली में तो मनीष जी पता नहीं चलेगा, पता नहीं चलेगा। और दिल्ली के चुनाव को थोड़ा मज़ेदार कर दिया कांग्रेस ने, इसके लिए उसको धन्यवाद कि एक जोकर ये उतारा है और दूसरा जोकर वो उतारा है जो मेरे लिए तो Twitter पे खैर वो मनोरंजन का साधन है ही है ये, और हज़ारों लोगों के मनोरंजन का साधन है, उसके ट्वीट पे जवाब देने में आनंद आता है। वो उदित राज जो जिसके बाप ने उसका नाम रामराज रखा था, ये बता दूँ मैं, ये तो लखनऊ में जहाँ मैं रहता था वहीं भी एक किलोमीटर पे इसका घर था और बड़ा एक अलग कहानी है। तो वो रामराज उर्फ़ उदित राज, अब इसने उदित राज अपना नाम रख लिया, इसके बाप ने तो इसका नाम रामराज रखा था, पता नहीं अपने बाप के बारे में क्या सोचता है, क्योंकि ये तो बड़ा राम विरोधी, रामायण विरोधी, हिंदुत्व विरोधी है, उसको उतार दिया है कांग्रेस ने। तो दिल्ली के चुनाव में थोड़ा रंग आ गया, मज़ा आ गई। अब मनोरंजन भी चलता रहेगा चुनावी लड़ाई राजनीति के साथ साथ ये दो जोकर ये मनोरंजन आपका भरपूर करेंगे। और मनोज तिवारी को एक बार फिर से अग्रिम बधाई जीत।
बिल्कुल, मुझे भी लग रहा था कि 700 से एकमात्र मनोज तिवारी हैं जिनको रिपीट किया गया है। तो मुझे कई बार लगता था कि मतलब सिर्फ मनोज तिवारी को क्यों रिपीट किया गया है, और सचमुच मुझे लगता है कि अग्रिम बधाई मनोज तिवारी को मिल जाना चाहिए कि जिसके सामने खड़ा किया गया है, इसके स्वजातीय लोगों ने, मतलब अपने गृह जिला जहां गांव है इसका, जहां जमीन जायदाद है, जहाँ बिहार में सबसे ज़्यादा भूमिहार है, हैं और उसके बाद भी इसे जूते पड़े थे वहाँ।
हाँ। हाँ।
तो किस मुँह से यहाँ आया है?
नहीं नहीं बा, बॉलीवुड के लफंगे और नक्सली लफंगे और माओवादी लफंगे, पूरे दुनिया के देश दुनिया के लफंगे वहाँ पे जमा हुए थे। ये सारे बना आड़ा पाड़ा तो बिल्कुल अपना घर बना लिए थे, वहाँ एक एक हफ़्ता कैंप कर रहे थे और तब साढ़े चार लाख वोटों से आ रहा था। तो दिल्ली में कोई हार जीत तो कोई मतलब नहीं है। हाँ ये तमाशा बनेगा।
बिल्कुल, और ये लोग कैसे नैरेटिव गढ़ते हैं आप देखिए कि वामपंथी गैंग जो है, खलियरों का गैंग, कन्हैया कुमार बहुत अच्छा बोलता है, मतलब सिर्फ़ उसके इस पे कि ये ज़मीन से कटे हुए लोग कैसे उसे जीता हुआ मान लेते हैं।
हाँ।
सर जाते जाते एक तस्वीर
नहीं दो हजार हाँ जी।
जी, कुछ कह रहे थे आप?
नहीं नहीं 2019 से पहले तो इन्होंने एक नैरेटिव गढ़ना शुरू किया था कि प्रधानमंत्री मोदी को चुनौती अगर कोई दे सकता तो कन्हैया ही दे सकता है।
चुनो कन्हैया, सोचिए,
ये कई कई क्या अपनी बुद्धि कहाँ बेच आए थे, कौन से कबाड़ खाने में, ये सब बता, ये देश को समझा रहे थे।
ये समझ में आता है कि कैसे सालों नैरेटिव गढ़ते रहे हैं। इसीलिए हमारा जो हम हम और सतीश जी जो प्रयास कर रहे हैं, हमारा प्रयास सिर्फ़ यही है कि उनके नैरेटिव को कुचलने का, क्योंकि उनका नैरेटिव सनातन के खिलाफ और भारत के खिलाफ है।